नमस्कार, TPV news में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रुपल शर्मा। आइए रुक करते हैं खबरों की ओर। बांसवाड़ा जिले की गढ़ी विधानसभा क्षेत्र के विधायक कैलाश चंद मीणा अपने विधानसभा क्षेत्र में जनता के प्रति अपने दायित्व को पूरा करते करते खुद ही उपचाररत है। हम आपको बता दें कि विधायक कैलाश चंद मीणा पिछले दिनों जोधपुर में केंद्रीय मंत्री की माता के निधन और उसके बाद प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया के जन्म दिवस और वापस आकर प्रशासन गांव संघ अभियान, धरियावद उपचुनाव और प्रतापपुर में हुई गौरव भट्ट की सांप्रदायिक गतिविधियों के चलते हुई मौत में उनके परिवार तक सहायता देने में कोई कसर नहीं छोड़ने को लेकर मीणा बहुत ही चर्चित है। विधानसभा क्षेत्र गढ़ी के media प्रभारी मनीष पंचाल ने हमारे चैनल को जानकारी देते हुए बताया कि विधायक मीणा का उनके निजी सहयोगियों व परिवारजनों की मौजूदगी में अहमदाबाद के निजी चिकित्सालय में डेंगू की पुष्टि होने के बाद इलाज चल रहा है। वहीं विधायक मीणा ने उनके जल्द ही स्वस्थ होकर विधानसभा क्षेत्र की जनता के बीच में लौटने का भरोसा दिलाया। हम आपको बता दें, विधायक मीणा की तबीयत प्रतापपुर में गौरव भट्ट के निधन के बाद हुए जन आक्रोश के दौरान उनके परिवारजनों तक उचित न्याय दिलाने की मांग के दौरान खराब हुई थी, जिसमें चक्कर आने के बाद प्रतापपुर के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में डॉक्टर विपिन बुनकर द्वारा प्राथमिक उपचार के बाद अहमदाबाद में उन्हें रेफर कर दिया गया था। विधानसभा क्षेत्र गढ़ी के कार्यकर्ताओं द्वारा विधायक मीणा के जल्द ही स्वस्थ लौटने की कामना करते हुए दुआएं की जा रही है व आशीर्वाद दिए जा रहे हैं। आपको यह भी बता दें कि मीणा द्वारा अपने विधायक मद से स्वर्गीय गौरव भट्ट के परिजनों को 10 लाख की आर्थिक सहायता के साथ गौरव की धर्मपत्नी गायत्री को नगरपालिका में कर्मचारी के रूप में नौकरी देने की घोषणा की।